Hello friends, once again welcome back to my channel. मैं अमन और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Aman terrace garden. Friends, summer season में हर कोई गार्डनर्स अपने गार्डन में रंग बिरंगे फूलों के साथ साथ में काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी और हरा भरा गार्डन अपना देखना पसंद करता है। जैसे कि आप सामने मेरा गार्डन देख सकते हैं। मेरे कई सारे वीडियोस पर काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स कमेंट्स कर रहे थे कि भाई आपका गार्डन इतना ज़्यादा हरा भरा कैसे है, आप ऐसा क्या करते हैं कि आपके गार्डन में इतनी ज़्यादा ग्रीनरी बनी हुई है। हमारे गार्डन में इतनी ज़्यादा ग्रीनरी नहीं रहती है, हम चाहे कुछ भी कर लें। तो फ्रेंड्स, अपने प्लांट्स के ऊपर मैं वो कौन सी केयर करता हूँ जिससे कि मेरे प्लांट्स इतने ज़्यादा हरे भरे और ग्रीनरी मेरे गार्डन में काफ़ी ज़्यादा ऐड हो रखी है, तो वही सब आज मैं इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करूँगा, जिससे कि आप भी अपने गार्डन को इतना ज़्यादा हरा भरा बना सकते हैं। और कोई खास केयर करने की इनकी ज़रूरत नहीं होती है, बस छोटे छोटे टिप्स हैं जिनको फॉलो करने के बाद में आपका गार्डन भी इतना ज़्यादा हरा भरा और रंग बिरंगा बन जाएगा, जिसमें काफ़ी ज़्यादा फूलों के साथ साथ में आपके गार्डन में काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी ऐड होगी, जो कि गर्मी में काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि वो कौन से राज हैं जो कि मैं अपने गार्डन में अप्लाई करता हूं, जिससे कि मेरे गार्डन में इतनी ज़्यादा ग्रीनरी ऐड हो रखी है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी देखने को मिल सकें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो मैं आपसे बात करना चाहूँगा कि कई सारे फ्रेंड्स ऐसे होते हैं जो शायद सोचते होंगे कि भाई ये फ़िल्टर लगा करके यूज़ करते हैं या फिर आ, कोई केमिकल फर्टिलाइज़र वगैरह अपने प्लांट्स में यूज़ करते हैं जि, जिसकी वजह से इनके प्लांट इतने ज़्यादा हरे भरे और चमकदार बने हुए रहते हैं। तो मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि मैं अपने गार्डन में न तो कोई केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करता हूँ और न ही मैं कोई अपने वीडियोस में फ़िल्टर यूज़ करता हूँ। बिल्कुल ओरिजिनल जो मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ वही सब रियलिटी है। तो फ्रेंड्स, अपने गार्डन की ग्रीनरी और चमक बनाने के लिए मैं कुछ छोटे छोटे ट्रिक्स अपनाता हूँ। सबसे पहले तो मैं बात करूँगा कि प्रॉपर सनलाइट की, यानी कि कोई भी प्लांट होता है फ्रेंड्स तो उसको आप यदि पूरे ही छाँव में रख दोगे तो उसका कलर थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, यानी कि उसकी इतनी ज़्यादा ग्रीनरी आपके गार्डन में ऐड नहीं रहेगी, या तो वो एकदम डार्क ग्रीन हो जाएगा या फिर उसकी पत्तियाँ पीली होकर के झड़ने लगेंगी। तो किसी भी प्लांट को प्रॉपर सनलाइट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि सनलाइट से इसकी पत्तियों में काफ़ी ज़्यादा निखार आता है और प्लांट आपका हेल्दी रहेगा तो ऑब्वियसली उसमें चमक रहेंगी और ग्रीनरी काफ़ी ज़्यादा आपके गार्डन में बनी रहेंगी। उसके बाद दूसरा जो ट्रिक्स मैं अपनाता हूँ वो मैं आपके साथ में शेयर करूँगा कि आप जब भी अपने पौधे को पानी देते हैं फ्रेंड्स तो उसकी जड़ों में ना देते हुए बल्कि उसके ऊपर शावरिंग करके दें। ऐसा करने से आपको दो फ़ायदे होंगे। एक तो आपका प्लांट काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और बुशी बना रहेगा, उसी के साथ साथ में प्लांट के ऊपर जो धूल मिट्टी उड़ कर के पत्तियाँ पर जमा हो जाती हैं, आप देख सकते हैं ये मेरा जेट्रोफा का प्लांट है, इसकी पत्तियाँ कितनी ज़्यादा लश ग्रीन बनी हुई हैं। वो इसलिए क्योंकि जब मैं अपने प्लांट्स पर पानी देता हूँ तो इसकी पत्तियों पर शावरिंग करके देता हूँ, जिससे कि इसकी पत्तियों के ऊपर जो धूल मिट्टी जमी रहती हैं वो पानी के साथ में धुल जाती हैं और प्लांट अपनी पत्तियों जो का, काफ़ी अच्छी ग्रोथ करता है और काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी और चमक मेरे प्लांट्स में बनी रहती हैं। इसी वजह से आपको मेरा गार्डन ग्रीन ग्रीन और हरा भरा दिखता है।
क्योंकि जब प्लांट की पत्तियों पर धूल जम जाती है तो वो ठीक से सांस नहीं ले पाता है और प्लांट भी आपका बिल्कुल बेकार सा दिखने लगता है। तो आप एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी आप अपने प्लांट्स के ऊपर पानी दें तो ऊपर से शावरिंग करके दीजिएगा ताकि प्लांट की सारी पत्तियाँ अच्छे से वॉश हो जाएँ, प्लांट आपका ग्रीन और चमकदार बना रहेगा। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको जो ध्यान देने की ज़रूरत होती है, जिससे कि आपकी पत्तियों में इस तरीके से पीलापन आ जाता है। ये देखिए मेरी भी कुछ पत्तियों में आया हुआ है, ये फ़िलहाल अभी नहीं है, पहले का है, क्योंकि जब मैंने थोड़ी सी मेरी लापरवाही की वजह से मैंने थोड़ी सी इसमें गलती कर दी थी, उसकी वजह से देख सकते हैं आप मेरी कुछ पत्तियाँ इसमें पीली हो रखी हैं। तो कई सारे फ्रेंड्स जो ऐसे होते हैं ना कि पानी भर भर के देते रहते हैं, यानी कि वो सोचते हैं कि गर्मियाँ हैं तो प्लांट को ज़्यादा ज़रूरत होगी तो वो पानी एक्स्ट्रा पानी उसमें डाल देते हैं। तो ये मैं आपको यहाँ दिखाऊँ कि देखिए इरेंथेमम की पत्तियाँ हैं, अगर आप अपने प्लांट्स में ज़्यादा पानी कर देंगे तो इस तरीके से पत्तियों का कलर जो है वो चेंज होने लगेगा, यानी कि पीला होने लगेगा और प्लांट आपका इस तरह से ग्रीन और चमकदार नहीं बनेगा। ये देखिए अभी मैंने अपनी प्लांट्स में पानी भी नहीं डाला है किसी भी प्लांट में, ये देखिए कितनी ज़्यादा इसकी चमकदार पत्तियाँ बनी हुई हैं, बिल्कुल एकदम ऐसा लग रहा है जैसे मानो नई पत्ती हो, लेकिन ये काफ़ी पुरानी पत्ती है और देखिए चमक इसकी कितनी ज़्यादा बनी हुई है। तो दूसरी जो गलती वो सभी फ्रेंड्स करते हैं वो पानी ज़्यादा भर भर के दे देते हैं, जिससे कि प्लांट की पत्तियाँ इस तरीके से पीली हो जाती हैं और आपका प्लांट ग्रीन, लश ग्रीन और चमकदार नहीं बना रहता है और आपके गार्डन में फिर ग्रीनरी नहीं होती है, आपका गार्डन पूरा पीला पीला सा बनने लगता है। हालांकि कई प्लांट ऐसे होते हैं जो कि वेरीगेटेड होते हैं, लेकिन मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। ये जो पत्थर चट्टा का प्लांट है मैं इसकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें ज़्यादा पानी होने की वजह से इस तरीके से इसकी पत्तियों में जो है पीलापन आ जाता है। और इसी की कुछ पत्तियाँ मैं आपको दिखाऊँ तो ये देखिए ऊपर में है जो बिल्कुल ग्रीन ग्रीन बनी हुई है। तो कहीं ना कहीं इस प्लांट को पानी की ज़्यादा ज़रूरत, मतलब ज़्यादा हो गया था, तो इसकी पत्तियाँ इस तरीके से नीचे से पीली होने लगी हैं। तो आप एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि किसी भी प्लांट्स में पानी ज़्यादा ना दीजिएगा, जिससे कि आपकी पत्तियाँ पीली ना पड़े और आपका प्लांट एकदम ग्रीन ग्रीन सा बना रखें। ये देखिए इसके ऊपर की पत्तियाँ, अब मैंने इसमें पानी मेंटेन करके डाला है तो इसकी पत्तियाँ एकदम लश ग्रीन चमकदार बनी हुई हैं। तो तीसरी जो गलती होती है फ्रेंड्स, पानी ज़्यादा देने की वजह से कई सारी पत्तियाँ पीली हो जाती हैं, तो आप ये गलती बिल्कुल भी ना करिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगला जो ट्रिक मैं आपके साथ में शेयर करूंगा वो होता है कि प्लांट को एकदम पास-पास में रखना, क्योंकि अभी गर्मियाँ काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं और ऐसे समय में किसी भी प्लांट को धूप की वजह से जलन हो सकती है या फिर उनकी पत्तियाँ जल करके ख़राब हो सकती हैं। तो ऐसे समय में आप किसी भी प्लांट को दूर दूर न रखते हुए बिल्कुल पास पास में रखिएगा। मैं आपको दिखाऊँ तो ये देख सकते हैं आप, मेरे सभी प्लांट्स एकदम पास पास में रखे हुए हैं। लेकिन आप एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि इतने पास पास भी ना रख दें कि उनकी पत्तियाँ एक दूसरे पर टच होकर के उनमें फंगस पैदा हो जाए, मतलब कि थोड़ी सी दूरी बना करके रखिएगा, लेकिन ज़्यादा दूरी नहीं। ये देख सकते हैं आप, ये दोनों मेरे गमले हैं मैक्सिकन पिटूनिया के, जो हाइब्रिड वाले हैं, तो इनको मैंने इस तरीके से रखा हुआ है कि ये पास पास भी हैं और इनमें फंगस भी ना लगे। तो किसी भी प्लांट को आप बिल्कुल पास पास में करके रखिएगा, तो जिससे कि एक दूसरे की ह्यूमिडिटी उनको मिलती रहेंगी, उनकी पत्तियाँ ग्रीन चमकदार लश ग्रीन बनी रहेंगी। ये आप मेरे सारे ही प्लांट्स देख सकते हैं। ये देखिए मेरा एलिफेंट ईयर प्लांट है, इसकी पत्तियों में चमक देखिए कितनी ज़्यादा ग्रीन है। और ये छोटा सा बेबी टीयर्स का प्लांट है, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा चमक और ग्रीनरी बनी हुई है। तो वैसे तो कई सारे फ्रेंड्स मुझसे कहते रहते हैं कि भाई आपका इतना अच्छा गार्डन है तो आप कोई केमिकल फर्टिलाइज़र ज़रूर यूज़ करते होंगे, लेकिन आप हमको नहीं बता रहे हैं। तो मैं उन फ्रेंड्स को बता दूं कि मैं अपने गार्डन में कभी भी कोई केमिकल फर्टिलाइज़र अपने गार्डन में कभी भी यूज़ नहीं करता हूँ। बिल्कुल घर के ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र जो होते हैं वही मैं अपने गार्डन में यूज़ करता रहता हूँ। तो वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा इसी वीडियो में, लेकिन पहले आप मेरे प्लांट्स की ग्रीनरी और चमक देख सकते हैं कि सभी प्लांट्स में कितनी अच्छी इसमें चमक आई हुई है। और ये देखिए प्रॉपर सनलाइट जब इसको मिलेगी तो इस तरीके से इसमें बंचेस में फ्लावरिंग भी होगी, जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं। ये नाग चंपा के फ्लावर्स हैं जो कि काफ़ी अच्छे से खिलते हैं और इनको प्रॉपर सनलाइट चाहिए होती है जब ये खिलते हैं। तो ये जो मेरा प्लांट है ये यहाँ पर ऐसी जगह पर रखा हुआ है जहाँ पर इसको लगभग तीन से चार घंटे की धूप आराम से मिल जाती है। अभी भी आप देख सकते हैं उधर पीछे की साइड से इसमें धूप आने लगी है। तो किसी भी प्लांट के लिए धूप और पानी सबसे ज़्यादा मैटर करता है। यदि ये दोनों चीज़ में कोई भी ज़रा सी भी गड़बड़ हुई तो आपके प्लांट की पत्तियाँ पीली होकर के ख़राब हो जाएंगी और आपका plant green and lush green and चमकदार इस तरीके से नहीं बना रहेगा। ये मेरा ऑल्टन सॉरी इरेंथीमम का प्लांट आप देख सकते हैं, इसकी भी पत्तियों की काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी और चमक बनी हुई है। तो सभी प्लांट्स में जो मैं अपने इस तरीके से केयर करता हूँ जिससे कि प्लांट मेरे ग्रीन और चमकदार बने रहेंगे। तो फ्रेंड्स अब मैं मेन बात करने जा रहा हूँ आपके सामने, जिससे कि मेरे प्लांट इतने ग्रीन और चमकदार बने रहते हैं, क्योंकि पानी और प्रॉपर धूप देना ही किसी भी प्लांट के लिए काफ़ी नहीं होता है। उनको जो न्यूट्रिशन होते हैं, जो उनको एनर्जी होती है, वो भी देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो वो जो मैं देता हूँ वो इन सभी चीज़ों से देता हूँ जो कि मेरे घर पे बनाए हुए हैं होममेड फर्टिलाइज़र, जैसे कि liquid fertilizer भी आप बोल सकते हैं। तो इन सभी को मैंने घर पर बनाया हुआ है और इन्हीं की वजह से मेरे प्लांट इतने ज़्यादा ग्रीन, चमकदार और हरे भरे रहते हैं, क्योंकि मैं इनको समय समय पर अपने प्लांट के ऊपर यूज़ करता रहता हूँ। तो ये जो आप सामने देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये सारे लिक्विड एंजाइम्स हैं जो कि घर पर बनाए हुए होते हैं और ये काफ़ी अच्छे से डिकम्पोज हो चुके हैं। लगभग इनको चार से पाँच महीने हो चुके हैं मुझे बनाए हुए। ये एक ऑरेंज वाला है, ये मैंने अभी बनाया है कुछ समय पहले, लेकिन ये जो चारों हैं आपके सामने, ये चारों ही मेरे काफ़ी अच्छे से डिकम्पोज हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे से बन करके तैयार हो चुके हैं, जिनको अप्लाई करके आप अपने प्लांट्स की ग्रीनरी को इस तरीके से बढ़ा सकते हैं और चमक अपने गार्डन में काफ़ी ज़्यादा बिखेर सकते हैं। एक बार मैं आपको अपने सारे प्लांट्स दिखा देता हूँ कि ये देखिए आप कितने ज़्यादा ग्रीन ग्रीन मेरे प्लांट्स बने हुए हैं। ये जो आप सामने देख सकते हैं फ्रेंड्स, इन्हीं सभी प्लांट्स के ऊपर ना मैं अपने सारे फर्टिलाइज़र को यूज़ करता हूँ। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इनको कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो वैसे तो मैंने अपने कई सारे वीडियोज़ में आपके साथ में पहले भी शेयर किया हुआ है, लेकिन इनमें से जितने भी फर्टिलाइज़र आप देख सकते हैं सभी अलग अलग कामों के लिए हैं। जैसे कि बनाना पिल liquid fertilizer paudhe की ग्रोथ के लिए है, पोटैटो पिल अच्छी खासी मिट्टी को उपजाऊ बनाने के लिए है, ऑनियन पिल ऑनियन जो पिल फर्टिलाइज़र है ये फूलों को खिलाने की मदद करता है, और ये जो मेरी गोल्ड का फर्टिलाइज़र है ये ज़्यादा से ज़्यादा कलियाँ बनाने में और फूलों को अच्छे से मदद खिलाने में मदद करता है। और ये जो ऑरेंज का मैंने बनाया है ये भी काफ़ी अच्छा सा फर्टिलाइज़र होता है। तो अब इनको मैं यूज़ कैसे करता हूँ? इनको मैं अलग अलग अपने प्लांट्स में यूज़ नहीं करता हूँ। मैं इस तरीके से यूज़ करता हूँ कि ये जो जितने भी फर्टिलाइज़र हैं इन सभी को पचास पचास सॉरी पाँच पाँच एम एल इन सभी को मिला करके अच्छे से डाइल्यूट कर लेता हूँ एक लीटर पानी में।
और उस पानी को अपने सभी प्लांट के ऊपर अच्छे से शावरिंग करता हूँ हफ्ते में एक बार, यानी कि पूरे महीने में चार बार मैं अपने प्लांट में इस तरीके से इन सभी फर्टिलाइज़र को यूज़ करता हूँ, जिससे कि मेरे प्लांट की चमक इतनी ज़्यादा ग्रीन बनी हुई है। और ये देख सकते हैं आप, ये मेरा बहुत ही खूबसूरत सा indoor plant है जिसे क्रोटन कहते हैं, कई सारी वैरायटीज़ में आते हैं। तो इसकी चमक आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ग्रीनरी बनी हुई है। तो ऐसा इसी इसी वजह फर्टिलाइज़र की वजह से संभव हो पाता है, जिनको मैं अपने प्लांट के ऊपर अप्लाई करता हूँ हफ्ते में एक बार और महीने में चार बार, यानी कि जो चार बार महीने में होता है। इन सभी फर्टिलाइज़र को मैं अपने प्लांट्स के ऊपर अच्छे से इस्तेमाल करता हूँ और पूरी शावरिंग करके इनको देता हूँ, जिससे कि मेरे प्लांट इतने ज़्यादा लश ग्रीन चमकदार बने हुए हैं। तो फ्रेंड्स, इन सभी ट्रिक्स को अपना करके आप भी अपने गार्डन को इतना ज़्यादा खूबसूरत, चमकदार और लश ग्रीन बना सकते हैं और इतनी ज़्यादा ग्रीनरी आप भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, जैसा कि आप सामने वीडियो में देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि वो भी इस तरीके से अपने गार्डन में ग्रीनरी ऐड करके अपने गार्डन को खूबसूरत रंग बिरंगे फूलों वाला और बहुत चमकदार बना सकें। So please do like, share, comment and subscribe to our YouTube channel in which Aman terrace garden. धन्यवाद।